KAITHAL में आज कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता रणदीप SURJEWALA ने पत्रकार वार्ता कर कहा कि जो तीन अध्यादेश सरकार किसानों के लिए लेकर आई है, यह KISAN VIRODHI हैं। पीपली में किसानों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया, जिसकी हम घोर निंदा करते हैं। सरकार के कुछ लोग कहते हैं कि वहां पर किसानों के ऊपर लाठीचार्ज नहीं हुआ और कुछ सरकार के लोग निंदा करते हैं कि किसानों के ऊपर लाठीचार्ज होना निंदनीय है। जब सरकार में जो लोग हैं उनके ही एक मत नहीं है तो ये सरकार कैसे चलेगी? जल्द ही यह सरकार गिर जाएगी और हरियाणा में दोबारा चुनाव होंगे, जिसमें कांग्रेस पार्टी 80 सीटें हरियाणा में जीतेगी और पूर्ण बहुमत से एक अच्छी सरकार हरियाणा वासियों को देगी। उन्होंने कहा कि इस सरकार में हर वर्ग पूरी तरह से परेशान है। किसानों के ऊपर जबरदस्ती ये तीन अध्यादेश लागू करने की कोशिशें की जा रही हैं, जिसका किसान शुरू से ही विरोध कर रहे हैं और किसानों के साथ कांग्रेस पूर्ण रूप से खड़ी है। वह किसानों की हालात को सुधारने के लिए हर संभव प्रयास करेगी और विपक्ष में मुद्दे को उठाती रहेगी। न्यूज़ वन हरियाणा के लिए KAITHAL से बबल कुमार गागट की रिपोर्ट।
सवाल सरकार बनाने का है ही नहीं मेरे मित्र, सवाल किसान की पीड़ा हरने का है, सवाल खेत मजदूर की जिंदगी चलाने का है, सवाल आड़ती, मुनीम, दुकानदार और मंडी मजदूर की आजीविका को बचाने का है। हरियाणा में भाजपा जजपा के गठबंधन को एक सेकंड भी सत्ता में बहने, बने रहने का अब अधिकार नहीं बचा। हमारी मांग है कि जजपा को भाजपा से समर्थन वापस लेना चाहिए। मलाई के मुकाबले में किसान को मरहम लगाना चाहिए। दोबारा से चुनाव होंगे। हरियाणा में कांग्रेस 70 नहीं 80 पार के, अ, वादे के साथ वापस आएगी और हम पहला फतवा जारी करेंगे कि हम मोदी सरकार के इन काले कानूनों का बहिष्कार करते हैं और नहीं मानेंगे।
ये पांच ये मान लिया जाए कि हठकर्मी से फैसले लिए जा रहे हैं।
आदरणीय मित्र, हरसिमरत कौर जी ने चुप्पी क्यों साधे रखी जून से और सितंबर तक? मंत्रिमंडल में जब तीनों अध्यादेश पारित हुए तो हरसिमरत कौर जी वहां बैठी थी, उनके उस पर सहमति पर दस्तखत हैं अकाली दल बादल की मंत्री के। उन्होंने तब विरोध क्यों नहीं, अ, दर्शाया और जताया? आज जब लगा कि पंजाब के अंदर कदम रखना मुश्किल हो जाएगा तो फिर स्वांग करके अब इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा तो दे दिया, पर क्या हरसिमरत कौर बादल जी और सुखबीर बादल जी दोनों बीजेपी की मदद से संसद में एमपी नहीं बनकर गए हैं? तो सबसे पहले तो एमपी के पदों से इस्तीफा दें।
क्या आज भी वो मोदी सरकार के साथ उनके समर्थन में नहीं खड़े हैं, उनके घटक दल के हिस्सेदार नहीं हैं? तो भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार से समर्थन वापस लें, वरना इस प्रकार के छह साल छह साल मंत्री पद की मलाई खाई और आज भी भाजपा के साथ खड़ी नजर आई तो अकाली दल बादल को भारतीय जनता पार्टी की सरकार से समर्थन वापस लेना चाहिए। तभी मजदूर, किसान, आड़ती, मंडी मजदूर और गरीब उन पर विश्वास करेगा, नहीं तो नहीं।